अगर पति के पास नहीं है कमाई का कोई साधन तो क्या पत्नी देगी अपने पती को मेंटेनेंस यानी गुजारा भत्ता जी हाँ ये सवाल उड़ता है अक्सर आप सभी ने सुना होगा कि तलाक के बाद पती अपने पत्नी को मेंटेनेंस देता है लेकिन इस बार हाई कोट ने पती के हक में फैसला करते वे पत्नी को आदेश दिया कि वो अपने तलाक शुदा पती को गुजारा भत्ता दे अब सवाल उड़ता है क्या खिरकार मा पत्नी को आदेश दिया कि वो अपने तलाक शुदा पती को हर महीने मेंटेनेंस दे आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों तो चलिए जानते हैं 17 अप्रेल 1992 को एक महिला और पुरिश की शादी हुई बाद में पत्नी ने कुरूरता को अधार बनाते वे अपने पती से तलाक मांगा साल 2015 में नादेड की अदालत ने तलाक को मनजूरी दे दी थी तो वहीं पती ने नीचली अदालत में एक याचिका लगाई और पत्नी से हर महिने 15,000 रुपे पर्मानेंट मेंटेनेंस देने की मांग की जी हाँ पती ने कहा कि उसके पास कोई सोर्स ओफ इंकम नहीं है ये बेहती सोचने वाली बात है इसके साथ ही उसने कहा कि उसके पत्नी ने M.A. और B.A. तक परहाई की है और स्कूल टीचर है बस यही नहीं पत्नी ये भी दावा किया कि उसने अपने पत्नी को पढ़ाया है पत्नी हर मैने 30,000 रुपे कमाती है पत्नी की सेहर ठीक नहीं रहती है वह कोई नौकरी नहीं कर सकता है साथी साथ पत्नी के पास घर का सारा समान और प्रॉपर्टी भी है लेकिन पत्नी कहा चुप रहने वाली थी पत्नी ने दावा खारिश करने के लिए भी कहा पती एक किरानी की दुकान चला रहा है, पत्नी ने ऐसा कहा वो एक ओट रिक्षा का मालिक भी है रिक्षा किराए पर दे कर पैसे कमाता है दोनुं की एक बेटी है जो माअ पर निरभर है लेकिन उहम फैसला तो कोट को ही लेना था कोट ने दोनों तरफ की दावे सुनी उसके बाद जो आदेश दिया वो कुछ इस तरह है दोनों पक्षों की income और property को देखते वे कोट ने पतनी को आदेश दिया कि वो अपने पती को हर महीने 3000 रुपे maintenance दे हाला कि इस case के बारे में जानने के बाद आप सभी के मन में कई सारे सवाल maintenance को लेकर आ रहे होंगे तो चलिए उन सवालों का जवाब देते हैं सबसे पहला सवाल ये उठता है कि maintenance का मतलब क्या है जब एक वेक्ती दूसरे को खाना, कपड़ा, घर, एजुकेशन और मेडिकल जैसी बेसिक जरूरत की चीजों के लिए financial support देता है तो उसे maintenance यानी गुजारा भत्ता कहते हैं दूसरा सवाल maintenance की अरजी कोट में कब लगाई जा सकती है तो अगर पती और पत्नी के रिष्टे खराब हो गए हैं और दोनों एक दूसरे के साथ कानूनी तोर पर नहीं रहते हैं तो पती या पत्नी दोनों में से कोई भी maintenance की अरजी कोट में लगा सकता है अब सवाल ये भी उड़ता है कि maintenance की मांग कौन कौन कर सकता है तो जवाब ये है कि शारेरिक्या मांसिक तोर से कमजोर पती जो पैसे कमाने के लायक नहीं है साथी जरूरी बात ये है कि पती ने अगर पत्नी से maintenance लेने का दावा किया है तो पती को कोट में साबत करना होगा कि वो शारिरी किया मानसिक तोर पर कमाने के लायक नहीं है और उसकी पत्नी पैसे कमाती है। वही सवाल यभी ख़ड़ा होता है कि पती के मेंटेनिंस को लेकर कानूं क्या कहता है। हिंदू मैरेज आक्ट 1995 के अनुसार पती और पत्नी दोनों एक दूसरे से मेंटेनिंस की डिमांड कर सकते हैं। धारा 24 के अंतरगत अगर कोट में पती पत्नी का कोई केस चल रहा है और कारवाही के दुरान कोट को ये पता लग जाएगी पती खुद की जरूरत पूरी नहीं कर पा रहा है। तो यहां तक कि उसके पास इस कारवाही के लिए भी पैसे नहीं है। तो कोट पत्नी को आदेश दे सकता है कि वो अपने पती को मेंटेनिंस और कोट के केस में आने वाले खर्श के लिए पैसे दे। हाला कि इस केस में पत्नी के पास सोर्स ओफ इंकम होना जरूरी है। अगर पती के पास प्रॉपर्टी और कमाने की ख्रमता है तो पत्नी से मेंटेनिंस का दावा नहीं कर सकता। अगर पती ने कोट में पत्नी से मेंटेनिंस लेने का दावा किया है तो उसे सबूत भी देन ना होगा कि वो शारेटिक और मानसिक तोर पर कमाने के लायक नहीं है। बच्चों का खर्च देखा जाता है या नहीं। नौकरी ना होने की स्थिती पर बच्चों की देखरे का खर्च भी पतनी के पास होता है अगर वो नौकरी पेशा है तब। हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। साथी हमारे वीडियोज को लाइक और शेर करना ना भूलें।